हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले देखने के लिए।
अक्सर घरों में आपने छोटे छोटे जीव जंतु देखे होंगे जो घर के कोनों में जहां जगह मिल जाए घर बना लेते हैं। कई बार ये छोटे जीव इंसान के कान में घुसने की भी कोशिश कर जाते हैं और अक्सर ऐसा सोते वक्त होता है। आपको जानकार हैरानी होगी कि ऐसा ही कुछ चीन के एक शख्स के साथ हुआ। ये जनाब जब सोकर उठे तो इन्हें अपने कान में भयंकर दर्द महसूस हुआ। दर्द बर्दाश्त से बाहर हुआ तो ये शख्स डॉक्टर के पास पहुंचा और जब इनके कान के दर्द की हकीकत पता चली तो डॉक्टरों के भी होश उड़ गए। दरअसल इस शख्स को तीन दिनों से कान में हल्का दर्द था, पर इन्होंने सोचा कि शायद ये सामान्य बात है, पर जिस दिन कान का दर्द ज्यादा बढ़ा तब इन्हें महसूस हुआ कि कोई बड़ी गड़बड़ है। डॉक्टरों ने जब जांच की तो पाया कि इन जनाब के कान में छिपकली मौजूद थी। हैरानी की बात है, छिपकली जितना बड़ा जीव इनके कान में तीन दिन से रह रहा था और इन्हें पता भी नहीं चला। छिपकली ने इनके कान का तो बुरा हाल कर ही दिया था, साथ ही इनके कान के पर्दे को भी चट कर गई थी और इस वजह से कान के साथ साथ इन्हें जबरदस्त सरदर्द भी होने लगा था। डॉक्टरों ने बताया कि छिपकली कान में घुस तो गई पर वापस पलटने की जगह न होने के कारण बाहर नहीं निकल पाई और कान में ही अटक गई। कान से इस छिपकली को निकालने के लिए डॉक्टरों को एक ऑपरेशन करना पड़ा, जिसमें महज पाँच मिनट का वक्त लगा, पर यह ऑपरेशन बेहद जोखिम भरा था। इस व्यक्ति को पहले एनेस्थीसिया दिया गया और फिर इस जिंदा छिपकली को इनके कान से निकाला जा सका। छिपकली निकलने के बाद इस व्यक्ति को कुछ राहत तो मिली, पर एक कान से सुनना बिल्कुल बंद हो चुका है।